नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका परीक्षा चिंतन पे। मैं विवेक आप लोगों का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में, जो कि संबंधित है बाल विकास शिक्षा शास्त्र से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो कि आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, CTET हुआ, UPTET हुआ, एस टेट हुआ, रीट हुआ, ये सभी में जो है वो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से जो है वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उन्हीं के दृष्टिकोण से हम कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर के रूप में ये क्वेश्चन है जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उन्हीं को आज की इस वीडियो में हम लोगों ने अध्ययन करेंगे। व्यक्तित्व एवं समायोजन, पर्सनालिटी एंड एडजस्टमेंट जो है इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन है, जो टॉप फिफ्टी क्वेश्चन है जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे गए हैं या पूछे जाते रहते हैं। तो उन्हीं को आज की इस वीडियो में हम लोग वन लाइनर के रूप में जो है वो देखेंगे। फर्स्ट वीडियो में जो हमने आप लोगों को बालिका से एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित तीस क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण पूछे जाते थे उनको मल्टीपल टाइप के रूप में आपको उपलब्ध कराया था। तो आज के इस वीडियो में हम वन लाइनर के रूप में इस वीडियो को देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे एट द रेट आप परीक्षा चिंतन सर्च करके वो ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ से आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो भी मटेरियल्स करंट अफेयर्स की ये सब रहेंगे वो आपको मिलता रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। व्यक्तित्व एवं समायोजन, पर्सनालिटी एंड एडजस्टमेंट से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है। जिसमें पहला है, व्यक्तिगत एक व्यक्ति के व्यवहार के तरीकों, दृष्टिकोणों, क्षमताओं, योग्यताओं तथा अभिरुचियों का विशिष्टम संगठन है या कथन किसका है। तो यहाँ पे यह कथ है, सॉरी पूछा गया है। इसमें दिया गया है कि व्यक्तिगत एक व्यक्ति का व्यवहार जो होता है वो तरीके जो होते हैं उनके दृष्टिकोण, क्षमता, योग्यता और अभिरुचि जो है विशिष्टम संगठन है। तो यह जो है वो मन का जो है वो कथ है, विशिष्टम संगठन जो होता है वो मन का। अगला है, बालक का संवेगात्मक व्यवहार प्रभावित होता है। तो इसमें पूछ रहा है कि बालक का संवेगात्मक व्यवहार जो होता है वो किसके कारण प्रभावित होता है, तो उसमें ऑप्शन आपको दे दिया जाएगा। तो ये जो होता है बालक का संवेगात्मक विकास जो होता है वो उपवृक्क ग्रंथ से प्रभावित होता है, जिसके कारण जो है वो बालक का संवेगात्मक विकास जो होता है वो प्रभावित हो जाता है। संवेगात्मक विकास जो होता है क्रोध, रोना, ये सभी जो हैं वो संवेगात्मक के अंतर्गत आते हैं बालक के, जिसका प्रभाव जो है वो उपवृक्क ग्रंथ से होता है। अगला है, आत्मकेंद्रित व्यक्तित्व का व्यक्तित्व होता है। इसमें पूछ रहा है कि आत्म कोई आत्मकेंद्रित व्यक्ति का है तो उसका व्यक्तित्व कैसा होगा, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, इस तरीके से आपको ऑप्शन दे दिया जा सकता है। इसमें जो होता है वो अंतर्मुखी तरीके का उसका व्यक्तित्व होगा। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, आत्मकेंद्रित व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा होगा, तो वो अंतर्मुखी होगा। अगला है, सामाजिक अंतरक्रिया की दृष्टि से जुंग के अनुसार व्यक्तित्व के प्रकार हैं। इसमें पूछ रहा है कि सामाजिक अंतरक्रिया की दृष्टि से जुंग जो थे उन्होंने व्यक्तित्व को कितने प्रकार से बांटा था, तो चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, तीन चार पाँच दो एक, इस तरीके से ऑप्शन दिया जा सकता है। तो उसमें सामाजिक अंतरक्रिया की दृष्टि से जुंग के अनुसार जो है व्यक्तित्व जो है वो तीन प्रकार से डिवाइड किया गया था, जिसमें उन्होंने तीन भागों में से व्यक्तित्व को बांटा था, अंतर्मुखी बहिर्मुखी, इस तरीके से उन्होंने बांटा हुआ था। अगला है व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है या कथन है, या कथन किसने दिया था कि व्यक्तित्व जो होता है वो गुणों का समन्वित रूप है, तो ये कथन जो है वो वुडवर्थ का है। ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है या कथन किसने दिया था, तो वो वुडवर्थ ने दिया था, तो ये आपको याद रखना है। अगला है व्यक्तित्व व्यक्ति के भीतर उन शारीरिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अद्वितीय समायोजन के वो निर्धारित करता है या परिभाषा है। चार ऑप्शन दिए गए थे तो दिए जा सकते हैं, तो उसमें से जो राइट आंसर होगा आलपोर्ट ने व्यक्तित्व व्यक्ति के भीतर उन शारीरिक गुणों के गत्यात्मक संगठन जो वातावरण के साथ उसके अद्वितीय समायोजन को निर्धारित करता है, तो यह परिभाषा जो था वो आलपोर्ट महोदय ने दिया था। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है। अगला है व्यक्तित्व को निर्धारित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, तो व्यक्तित्व को निर्धारित करने के लिए मेन जो होता है वो जैविक या आनुवांशिक कारक होते हैं। दूसरा जो महत्वपूर्ण होता है वो पर्यावरण संबंधी कारक होते हैं, जो कि व्यक्तित्व के किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को निर्धारित करता है कि किस तरीके से व्यक्ति का व्यक्तित्व होना चाहिए। अगला है व्यक्तित्व संबंधी गुण प्राप्त होते हैं, तो व्यक्तित्व संबंधी गुण किससे प्राप्त होते हैं, ये शरीर एवं अंतःस्रावी ग्रंथियों से एवं तंत्रिका तंत्र से। तो व्यक्तित्व संबंधी गुण जो है वो शरीर के अंतःस्रावी ग्रंथियों से प्राप्त होता है तथा तंत्रिका तंत्र से जो है वो गुण जो है वो मिलता है। अगला है आत्मकेंद्रित व्यक्तित्व का को किस वर्ग में रखा जाता है, तो ऊपर हमने बताया आत्मकेंद्रित जो होते हैं वो अंतर्मुखी होते हैं, तो ये अंतर्मुखी वर्ग के अंतर रखा जाता है। इसके बाद है प्रश्न दस, परसोना का अर्थ है, ये क्वेश्चन काफ़ी बार टेट के एग्जाम में पूछा गया है। परसोना का अर्थ क्या होता है, तो ये होता है मुखौटा, किसी मुखौटा की तरह इसका प्रयोग किया जाता है परसोना के रूप में, तो परसोना का अर्थ जो हो जाएगा वो मुखौटा होगा। अगला है मूल्यों के आधार पर व्यक्तित्व का वर्णन किसने किया है, तो व्यक्तित्व जो सॉरी मूल्यों के आधार पर व्यक्तित्व का वर्णन जो है वो स्प्रिंगर महोदय ने किया था। तो ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, मूल्यों के आधार पर, किसी मूल्य के आधार पर व्यक्तित्व का वर्णन किया था किसने, तो वो स्प्रिंगर थे। अगला है कार्ल युंग के अनुसार व्यक्ति अंतर्मुखी एवं बाह्यमुखी दोनों होता है। तो कार्ल युंग के अनुसार जो है व्यक्ति का व्यक्तित्व जो है वो दो तरीके से होता है, जिसमें इन्होंने दो तरीके दिए थे, एक था अंतर्मुखी और दूसरा था बाह्यमुखी। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है। कार्ल युंग के अनुसार जो है व्यक्तित्व कितने प्रकार के होते हैं, दो तरीके से, अंतर्मुखी एवं बाह्यमुखी दोनों होता है।
अगला है हिप्पोक्रेटस के अनुसार व्यक्तित्व के प्रकार कितने हैं? तो हिप्पोक्रेटस जी ने दो तरीके दिए थे, निराशावादी एवं कफ प्रधान जो है वो इनके अनुसार व्यक्तित्व के प्रकार होते हैं। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न चौदह, व्यक्तित्व के प्रकारों का विभाजन जिस आधार पर हुआ है वह है, तो इसमें शरीर रचना, समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण, मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण, इन सभी से जो है वो व्यक्तित्व के प्रकारों का विभाजन किया गया था। तो इनका आधार जो है व्यक्तित्व के प्रकार का आधार जो है विभाजन का, वो शरीर की रचना के अनुसार होता है, समाजशास्त्रियों के अनुसार दृष्टिकोण से होता है और मनोवैज्ञानिकों के दृष्टिकोण से व्यक्तित्व के प्रकारों का विभाजन जो है वो किया जाता है। अगला है पंद्रह, व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले तत्व कौन से हैं? तो व्यक्तित्व को सर्वाधिक जो प्रभावित करते हैं वंशानुक्रम होता है, उसका क्या वंशानुक्रम है, वातावरण क्या है, ये सभी जो है किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं। कोई व्यक्ति बालक है उसको जिस तरीके से वातावरण मिलेगा उसी तरीके से वह व्यक्तित्व उसका जो है वो आगे निकलता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह, व्यक्तित्व व्यक्ति की संपूर्ण प्रतिक्रियाओं एवं प्रतिक्रिया संभावनाओं का संस्थान है, जैसा कि उसके परिवेश में जो सामाजिक प्राणी है उसके द्वारा आंका जाता है। यह व्यक्ति के व्यवहारों का एक समायोजित संकलन है जो व्यक्ति अपने सामाजिक व्यवस्थापन के लिए करता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है वो डेसिल का है। ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है। तो व्यक्तित्व व्यक्ति की संपूर्ण प्रक्रियाओं एवं प्रतिक्रियाओं संभावनाओं का संस्थान है, यह जो कथन है वो डेसिल महोदय का था। अगला है सेल्डन ने शारीरिक गुणों के आधार पर व्यक्तित्व को कितने भागों में बांटा है? तो यहाँ पे पूछ रहा है सेल्डन के अनुसार। तो यहाँ आपको काफ़ी कुछ आठ दस मनोवैज्ञानिक हैं जिनके अनुसार जो है व्यक्तित्व को कितने भागों में बांटा गया है उनको आपको याद रखना है, जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सेल्डन ने शारीरिक गुणों के आधार पर व्यक्तित्व को किन भागों में बांटा है? तो शारीरिक गुणों के आधार पर जो है सेल्डन ने कोमल एवं गोलाकार, गोलाकार व आयताकार और लंबाकार कोमल, ये तीन जो है वो भागों में इन्होंने डिवाइड किया था। तो सेल्डन ने शारीरिक गुणों के आधार पर जो है वो व्यक्तित्व को कितने भागों में बांटा, तो वो थ्री टाइप्स में इन्होंने बांटा, जिसमें उन्होंने कोमल एवं गोलाकार के रूप में, गोलाकार व आयताकार और लंबाकार गोलाकार के रूप में भागों में बांटा था। अगला प्रश्न है सिसरो का व्यक्तित्व संबंधित मत किस काल को दर्शाता है? जिसमें पूछ रहा है सिसरो जो थे उन्होंने व्यक्तित्व संबंधी मत दिया था तो वो किस काल को दर्शाता है? तो यह जो है वो प्राचीन मत है, इन्होंने प्राचीन समय में ये मत दिया था तो ये प्राचीन मत है। अगला है अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति रुचि रखते हैं, तो अंतर्मुखी वाले व्यक्तित्व जो होते हैं वो स्वयं अपने में ही रुचि रखते हैं। जो अंतर्मुखी व्यक्ति होते हैं वो किसी बाहर की अपेक्षा वो स्वयं में ही अपने अंदर ही जो योग्यता होती है उनमें स्वयं में अपने में रुचि रखते हैं। तो अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले रुचि जो होंगे स्वयं अपने में रखेंगे, तो ये ऑप्शन में दे दिया जा सकता है। अगला है व्यक्तित्व आत्मज्ञान का ही दूसरा नाम है, यह किस दृष्टिकोण से संबंधित है? तो यह जो है वो दार्शनिक दृष्टिकोण से संबंधित है। तो ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, व्यक्तित्व जो आत्मज्ञान का ही दूसरा नाम है तो वह है दार्शनिक दृष्टिकोण से संबंधित है। अगला है सुविधा की दृष्टि से आगे चलकर मनोवैज्ञानिकों ने इस शील गुणों को कितने भागों में विभाजित किया था? तो, तो उन्होंने चार भागों में जो है मनोवैज्ञानिकों ने शील गुणों को विभाजित किया था। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है तो मनोवैज्ञानिकों ने शील गुणों को कितने भागों में विभाजित किया था? तो चार जो है वो भाग थे जिसमें उन्होंने डिवाइड किया था। अगला है व्यक्तित्व व्यक्ति से संबंधित समस्त मनोवैज्ञानिक क्रियाओं एवं दिशाओं को सम्मिलित स्वरूप यह कहा है किसने? लिंटन ने। ये जो है काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है कि व्यक्तित्व व्यक्ति से संबंधित समस्त मनोवैज्ञानिक क्रियाओं एवं दिशाओं को सम्मिलित स्वरूप जो है वो है, यह कथन किसने कहा था? तो वो लिंटन ने कहा था। अगला है संगठित व्यक्तित्व की विशेषताएं नहीं है इसमें में से, तो असामाजिकता जो है वो संगठित व्यक्तित्व की विशेषता नहीं है। असामाजिकता जो है वो संगठित संगठित में जो होती है वो सामाजिकता पाई जाती है, तो यहाँ असामाजिकता जो दिया गया है तो ये विशेषता जो है वो संगठित व्यक्ति का नहीं है, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है व्यक्तित्व को समझने के लिए व्यक्तित्व के शील गुणों का अध्ययन किन मनोवैज्ञानिकों ने किया था? तो व्यक्तित्व को समझने के लिए जो शील गुण थे उनका अध्ययन जो मनोवैज्ञानिक ने किया था ऑलपोर्ट तथा कैटिल ने किया था। तो ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो शील गुणों का अध्ययन जो मनोवैज्ञानिक किया था ऑलपोर्ट तथा कैटिल, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये दोनों पूछे जाते हैं, UPTET के एग्जाम में भी पूछा गया है, तो ये आपको याद रखना है। CTET के एग्जाम में भी काफ़ी बार पूछा गया है। अगला है व्यक्तित्व मापन की पुरानी विधि की है, ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है कि व्यक्तित्व मापन की सबसे पुरानी विधि कौन सी है, तो वो है ज्योतिष के द्वारा हम इसको मापन करते हैं व्यक्तित्व, किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को। अगला है संगठित व्यक्तित्व कहते हैं जिसमें निम्नलिखित निम्नांकित पक्षों का विकास हो, सामाजिक, मानसिक एवं संवेगात्मक पक्ष। तो संगठित व्यक्तित्व जो होते हैं उनमें जो है वो सामाजिक होंगे, मानसिक एवं संवेगात्मक पक्ष जो है उनका विकास हुआ होगा। तो ये जो होता है संगठित व्यक्तित्व का पक्ष होता है, जो उनका कैरेक्टर होता है, तो वो होता है कि समाज, वो समाज में रहना पसंद करते हैं, मानसिक एवं संवेगात्मक पक्ष जो होता है उनका विकसित होता है, तो वे जो है वो संगठित व्यक्तित्व के अंतर्गत आते हैं। अगला है वर्तमान में सर्वोत्तम माने जाने वाला व्यक्तित्व के प्रकारों का वर्गीकरण किसकी देन है? तो ये जो है वर्तमान में सर्वोत्तम माने जाने वाला व्यक्तित्व प्रकारों का वर्गीकरण जो है वो जुंग की है, तो ये इन्होंने दिया था। तो ये काफ़ी बार अब एग्जामों में पूछा जा रहा है कि वर्तमान सर्वोत्तम माने जाने वाले व्यक्तित्व के प्रकारों का वर्गीकरण किसकी देन है, तो वो जुंग की है। अगला है परसोना शब्द का लैटिन भाषा में अर्थ होता है, तो परसोना जो है वो मुखौटा जिसे हम कहते हैं हिंदी में मुखौटा, तो यहाँ पे लैटिन भाषा में अर्थ पूछा जा रहा है, तो बाहरी रूप रंग या नकली चेहरा जो होता है उसे हम परसोना कहते हैं। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, UPTET के एग्जाम में पूछा गया है, CTET के एग्जाम में भी पूछा गया है कि परसोना जो है शब्द लैटिन भाषा के अर्थ क्या होगा, तो वो होगा बाहरी रूप, रंग या नकली चेहरा जो होता है उसे हम परसोना कहते हैं, या मुखौटा जिसे हम कहते हैं। कोई मुखौटा पहन ले नकली चेहरा बना के, तो वो जो होता है उसे हम परसोना कहते हैं। अगला प्रश्न है वातावरण के साथ समान एवं अस्थायी समायोजन की व्यक्तित्व है, इस परिभाषा को लिखा है किसने? तो ऑप्शन दे दिया जाएगा इसमें फ्रायड, बोरिंग, इस तरीके से आपको आलपोर्ट, ये सभी तरीके से आपको ऑप्शन दिया जा सकता है। तो वहाँ पे पूछा जा सकता है कि वातावरण के साथ समान एवं अस्थायी समायोजन की व्यक्तित्व की परिभाषा किसने दी थी, तो बोरिंग ने ये परिभाषा जो है वो दी थी, थी। तो ये याद रखना है, वातावरण के साथ समान एवं अस्थायी समायोजन की व्यक्तित्व है, तो इन्होंने बोरिंग ने दिया था यह परिभाषा। अगला है व्यक्तित्व मापन के लिए व्यक्ति की संपूर्ण सूचनाएं प्राप्त करने की विधि है। तो इसमें हम जो है किसी व्यक्ति को व्यक्तित्व मापने के लिए हम उसके इतिहासविद को, व्यक्ति इतिहासविद जो है वो हम उसके द्वारा ही व्यक्ति के मापन जो है वो संपूर्ण सूचना प्राप्त कर सकते हैं। व्यक्तित्व इतिहास के द्वारा जो है कोई व्यक्ति का क्या व्यक्तित्व रहा है वो सब जानकारी हमें जो है वो मिल जाती है। अगला है व्यक्तित्व की संरचना के अंतर्गत गत्यात्मक तथा स्थलाकृत पक्ष का अध्ययन किस मनोवैज्ञानिक ने किया था? तो ये जो है वो फ्रायड ने किया था कि व्यक्तित्व संरचना जो होती है उसके अंतर्गत गत्यात्मक जो होता है, स्थलाकृत पक्ष जो होते हैं उसका अध्ययन जो मनोवैज्ञानिक किया था फ्रायड थे। अगला है जिस वस्तु के आधार पर एक व्यक्ति को दूसरे से भिन्नता की जा सके उसे लक्षण कहते हैं या कथन है। इसमें कह रहा है कि जिस वस्तु के आधार पर एक व्यक्ति के की दूसरे से भिन्नता की जा सकती, कोई वस्तु है उसके आधार पर हम किसी एक व्यक्ति को दूसरे से भिन्न कर सकते हैं तो उसे हम लक्षण कहते हैं। यह कथन जो है वो मार्फी का है। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा गया है, CTET के एग्जाम में भी पूछा गया है, या स्टेट के एग्जाम में पूछा गया है, तो ये आपको याद रखना है। अगला है व्यक्तित्व को प्रभावित करने में प्राकृतिक भौतिक वातावरण की उपेक्षा नहीं की जा सकती, यह कथन है। तो यह कथन जो है वो ऑगबर्न व निमकॉफ का है। तो इन्होंने व्यक्तित्व को प्रभावित करने में प्राकृतिक या भौतिक जिसे हम कहते हैं वातावरण की उपेक्षा नहीं की जा सकती, ये जो कथन है वो इन्होंने दिया था। अगला है व्यक्तित्व शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक क्रियाओं का एक रूप है जो गत्यात्मक है, संगठन है। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि कोई व्यक्तित्व शारीरिक, मानसिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक क्रियाओं का रूप जो है वो गत्यात्मक संगठन के अंतर्गत आता है। अगला है निम्न में से वह जो व्यक्तित्व को प्रभावित नहीं करता है, तो ये जो है वो देखना, किसी को हम देखना करते हैं तो वो किसी के व्यक्तित्व को प्रभावित नहीं कर सकता है कि हम किसी को देख रहे हैं तो उसका जो व्यक्तित्व है वो प्रभावित हो जाए, ये जो है वो नहीं होता है। अगला है निम्नलिखित व्यक्तिनिष्ठ परीक्षा है, चार ऑप्शन दिए दिए जाएगा, प्रश्नावली विध दे दिया जाएगा, आपका इतिहास विध, इस तरीके से दे दिया जाएगा। तो व्यक्तिनिष्ठ परीक्षण जो है वो प्रश्नावली विधि के द्वारा हम ज्ञात करते हैं, प्रश्न के द्वारा किसी व्यक्ति के व्यक्तित्वनिष्ठ जो होता है उसका परीक्षण कर सकते हैं उससे प्रश्न पूछ के, तो इसमें प्रश्नावली विधि हो जाएगा। अगला है रेटिंग स्केल विधि निम्न प्रकार का परीक्षण है, तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको ये मापन के जो दिए गए परीक्षण के उनको याद रखना है। रेटिंग स्केल विधि जो है वो निम्न प्रकार की परीक्षण में, वस्तुनिष्ठ परीक्षण में हम इसका प्रयोग करते हैं रेटिंग स्केल विधि का, जिसके द्वारा हम वस्तुनिष्ठ तरीके से उनका परीक्षण करते हैं प्रश्नों के द्वारा। अगला है रोसा परीक्षण मापन करते हैं, तो रोसा परीक्षण मापन जो है वो किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को मापन करने के लिए हम रोसा परीक्षण का प्रयोग करते हैं। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, CTET के एग्जाम में, UPTET हुआ, यस टेट हुआ, रीट, इन सभी जो एम टेट हुआ, इन सभी के क्वेश्चन में ये पूछा जाता है। रोसा परीक्षण के द्वारा हम किसका मापन करते हैं, तो हम किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व का मापन जो है वो रोसा परीक्षण के द्वारा करते हैं। अगला है प्रक्षेपण विधि मापन करती है, प्रक्षेपण विधि का मापन जो है वो हम किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व का मापन करते हैं। अगला है कथा प्रसंग परीक्षण टीएटी को निर्मित किया है, तो टीएटी को जो है ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है। कथा प्रसंग परीक्षण जो है वो मुर्रे एवं मॉर्गन ने जो इस कथा प्रसंग परीक्षण को निर्मित किया था, तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि टीएटी को निर्मित किसने किया था, तो मुर्रे एवं मॉर्गन ने ये किया था। अगला है एटी परीक्षण में प्रयुक्त होने वाले कार्डों की संख्या होती है, तो एटी जो है वो उसमें प्रयुक्त होने वाले कार्डों की संख्या जो होगी वो ten plus ten plus ten जो है वो इस तरीके से कार्डों की संख्या जो होती है वो होती है एटी परीक्षण में। अगला है रोर्शाक स्याही धब्बा परीक्षा में प्रयुक्त होने वाले कार्डों की संख्या जो होगी तो इसमें जो होगा वो दस कार्ड जो हैं वो प्रयुक्त होते हैं रोर्शाक स्याही धब्बा परीक्षण में।
तो राइट आंसर दस हो जाएगा, ऑप्शन में दे दिया जाएगा दस, बीस, तीस इस तरीके से, तो दस जो होगा वो राइट आंसर होगा। अगला है एटी का निर्माण किया, तो एटी जो है उसका निर्माण किसने किया था? तो लियोपोल्ड बैलक ने जो है एटी का निर्माण किया था। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि एटी का निर्माण किसने किया था, तो लियोपोल्ड बैलक ने किया था। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। अगला है समायोजन की प्रक्रिया है, तो समायोजन जो है वो गतिशीलता का प्रक्रिया है। तो ये समायोजन किसी की प्रक्रिया जो है वो गतिशीलता के रूप में होती है। अगला है प्रश्न, अंतर्मुखी बालक होता है एकांत में विश्वास रखने वाला। तो अंतर्मुखी बालक जो होता है वो स्वयं में ही या एकांत में विश्वास रखता है। ऐसे बालक जो होंगे वो एकांत में रहना पसंद करते हैं, तो वो अंतर्मुखी बालक के वर्ग के अंतर्गत आते हैं। अगला है अत्यधिक वाचाल प्रसन्नचित्त करने वाले तथा सामाजिक प्रवृत्ति के धनी वाले व्यक्ति का व्यक्तित्व होता है। तो कोई अत्यधिक बोलने वाला हुआ, प्रसन्नचित्त करने वाला या सामाजिक प्रवृत्तियों के धनी जो होते हैं कि वो सामाजिक वातावरण में उनकी सामाजिक स्थिति होती है, तो वो सभी जो होते हैं व्यक्ति का व्यक्तित्व जो है वो बहिर्मुखी टाइप का होता है, क्योंकि वो किसी से प्रसन्नचित्त रूप में और उनसे बोलचाल या सामाजिक रूप में रहने का कार्य करते हैं, तो वो बहिर्मुखी टाइप के होते हैं। तो राइट ऑप्शन में पूछा जा सकता है, तो इस तरीके से आपको याद रखना है, तो ये बहिर्मुखी हो जाएगा। अगला है कौन सा प्रेरक जन्मजात नहीं है, तो इसमें पूछ रहा है तो ऑप्शन में दिया जा सकता है। तो यहाँ पे आकांक्षा का स्तर जो है वो जन्मजात नहीं होता है, क्योंकि जन्म के समय से ही ये बालक में आकांक्षा जो होती है वो उसका स्तर नहीं पाया जाता है कि वो उसे कोई आकांक्षा हो कि ऐसा किया जाए या कुछ भी। तो इस तरीके से कौन सा जो प्रेरक जन्मजात नहीं होता है, तो वो आकांक्षा का स्तर। अगला है समायोजन की विधियां हैं, तो समायोजन की जो विधियां हैं उदात्तीकरण है, प्रक्षेपण, प्रतिगमन, ये दो जो हैं वो समायोजन की विधियां हैं। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। तो दो मेथड हैं जिसमें हम समायोजन का प्रयोग करते हैं, मेथड का उदात्तीकरण एवं प्रक्षेपण प्रतिगमन। अगला है समायोजन दूषित होता है, तो समायोजन जो है वो कुंठा एवं संघर्ष से जो है वो दूषित हो जाता है। तो इस तरीके से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि CTET, UPTET और other state teacher eligibility test के अंतर्गत, टेट के अंतर्गत क्वेश्चन पूछे जाते हैं बाल मनोविज्ञान से संबंधित। तो आज के इस वीडियो में हमने कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर के रूप में व्यक्तित्व एवं समायोजन, पर्सनालिटी एंड एडजस्टमेंट से क्वेश्चन थे जिनको इस वीडियो में सॉल्व किए। नेक्स्ट वीडियो में हम नए।